नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम सीखेंगे कि Ondelay timer और Offdelay timer क्या होती हैं और इन दोनों Timer के बीच में डिफरेंस क्या होती है। दोस्तों, ये जो दोनों Timer है, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होती है उसको समझने के लिए मुझे एक साल लगे थे। यानी कि मैं हमेशा कंफ्यूज होता था कि हमें Ondelay timer कहाँ पे यूज़ करना है और Offdelay timer कहाँ पे यूज़ करना है। लेकिन दोस्तों, आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं बहुत ही इजी तरीके से आपको समझा दूंगा कि Ondelay timer और Offdelay timer क्या-क्या होती है और इनको हमें कहाँ पर यूज़ करना है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम Timer के बारे में समझ लेते हैं कि Timer क्या होती है। तो देखिए दोस्तों, Timer एक कंट्रोल डिवाइस है, यानी कि एक किसी भी Electrical सर्किट को कंट्रोल करने के लिए एक डिवाइस है, यानी कि उपकरण है। ठीक है, जो कि इस Timer को इनपुट सप्लाई, यानी कि इनपुट का मतलब ये है कि ये जो Timer है इसके कॉइल में सप्लाई, यानी कि A1 और A2 पे जब हम सप्लाई देते हैं तो क्या करता है, ये कुछ समय बाद आउटपुट कमांड जनरेट करता है। आउटपुट कमांड मतलब इसका जो N O N C contact होता है वो बाद में चेंज करता है। यानी कि जब हम इस Timer में पावर सप्लाई देते हैं तो क्या होता है, इसके ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट के साथ जो Electrical इक्विपमेंट जुड़े होते हैं वो कुछ देर बाद चालू होगा या फिर बंद होगा। दोस्तों, इसी को हम Timer बोलते हैं। दोस्तों, आप किसी भी प्रकार का Timer लेके आ जाइए, लेकिन उसमें आपको कुछ चीज़ें सेम टू सेम मिल जाएगा। यानी कि यदि आपको Timer को चालू करना है तो Timer का जो कॉइल होती है A1 और A2, उसमें फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। ठीक है दोस्तों, आपको हर एक Timer में A1 टर्मिनल और A2 टर्मिनल मिल जाएगा। ठीक है, अब देखिए, अब इसमें जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट होते हैं, N O N C contact होते हैं, उसमें आपको 15 25 इस प्रकार का नंबर मिल जाएगा। आपको यहाँ पर जो सेकंड नंबर है उसको देखना है। यदि सेकंड नंबर 5 होता है, यहाँ पर देखिए 5 लिखा हुआ है, यदि सेकंड नंबर 5 लिखा है तो उसका मतलब वो है कॉमन टर्मिनल। अब यदि सेकंड टर्मिनल 6 लिखा है तो इसका मतलब वो एनसी कॉन्टैक्ट है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो सेकंड डिजिट है वो 6 लिखा है, तो यानी कि ये एनसी कॉन्टैक्ट है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि सेकंड डिजिट 6 लिखा है, यानी कि ये भी एनसी कॉन्टैक्ट है। ये हर एक Timer में सेम टू सेम रहेगा। यदि सेकंड डिजिट 6 है तो एनसी कॉन्टैक्ट हो गया, और यदि सेकंड डिजिट 8 है तो वो एनओ कॉन्टैक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों अभी देखिए ये जो Timer है जिसको मैंने आपको यहाँ पे दिखाया हूँ, इसके बारे में मैंने दो वीडियो बनाया हूँ, जिसमें पहला वीडियो मैंने आपको इसका टेस्टिंग करने के बारे में बताया, यानी कि Timer को कैसे चेक करते हैं उसके बारे में बताया हूँ, और दूसरा वीडियो मैं आपको बताया हूँ कि इस Timer में टाइम किस प्रकार से हम सेट करते हैं। दोस्तों यदि आपको ये दोनों चीज़ें नहीं आती तो उसको ज़रूर देख के सीख लीजिएगा। दोस्तों उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ पर आप क्लिक करके उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा जो Timer होता है वो नॉर्मली दो प्रकार के आते हैं, पहला तो Ondelay timer और दूसरा Offdelay timer. ठीक है, अब इसको समझ लीजिए कि Ondelay timer क्या है और Offdelay timer क्या है। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों यदि आपको Ondelay timer और ऑफ Delay Timer के बीच में जो डिफरेंस होती है वो समझ में आ जाए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में येस करके कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपको ये वीडियो देखने के बाद भी समझ नहीं आया कि Ondelay Timer और ऑफ Delay Timer के बीच में क्या डिफरेंस है तो प्लीज़ नो करके कमेंट कर दीजिएगा। दोस्तों, जो हमारा Ondelay Timer होता है उसके जो कॉइल होती है उसका सिंबल कुछ इस प्रकार से बनाया जाता है और ऑफ Delay Timer का सिंबल कुछ इस प्रकार से बनाया जाता है। ठीक है, आप यहाँ पे दोनों के बीच में डिफरेंस देख सकते हैं। जो हमारा Ondelay Timer होता है उसमें क्रॉस मार्क दिया होता है और ऑफ Delay Timer में ब्लैक कलर से कलर किया हुआ होता है। ठीक है, यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंस जो होती है वो इस प्रकार से होता है। दोस्तों, आप जब Timer कोई भी खरीदते हैं तो उसमें कभी-कभी आप देखते हैं कि वहाँ पर Ondelay Timer और ऑफ Delay Timer नहीं लिखा होता है। वहाँ पे आप कैसे पहचान करेंगे? इस सिंबल को देख के। ठीक है, यानी कि यदि आपको इस प्रकार का सिंबल दिखता है तो वो हमारा Ondelay Timer हो जाएगा और यदि आपको इस प्रकार का सिंबल दिखता है तो वो हमारा ऑफ Delay Timer हो जाएगा। अभी देखिए दोस्तों, जो हमारा Timer होता है उसमें ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट होते हैं और ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट का सिंबल इस प्रकार से दिया होता है। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो सिंबल दिया गया, यानी कि यहाँ पर जो डी टाइप में है, इसको हम मान लेते हैं कि ये तीर का निशान है। ठीक है, अब देखिए यदि ये तीर का निशान अंदर की तरफ है तो वो हमारा Ondelay Timer हो जाएगा। ठीक है, और ऑफ Delay Timer में क्या होता है, ये जो तीर का निशान है वो बाहर की तरफ होता है। ठीक है, यदि ये जो तीर का निशान है वो बाहर की तरफ होगा तो वो ऑफ Delay Timer हो जाएगा और यदि अंदर की तरफ है तो Ondelay Timer. ठीक है दोस्तों, दोस्तों अब आप इस सर्किट को देखिए, आप इस सर्किट को अच्छे से देखिएगा। दोस्तों यदि आप इस सर्किट को समझ गए तो आप Ondelay Timer और ऑफ Delay Timer के बीच में जो डिफरेंस है आपके दिमाग में फिट हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा सर्किट है इसमें कुछ चीज़ें लगाया गया है। क्या क्या लगाया गया है देखिए, यहाँ पर एक स्टार्ट पुश बटन लगाया गया है। ठीक है, ये हमारा एनओ पुश बटन है। ठीक है, अब इस एनओ पुश बटन के आउटगोइंग टर्मिनल से यहाँ पर एक Timer लगाया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि क्रॉस का सिंबल है, यानी कि ये हमारा Ondelay Timer है। ठीक है दोस्तों, अब जो हमारा Ondelay Timer है इसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट यहाँ पे शो किया गया है। ठीक है, यहाँ पर जो हमारा कॉमन टर्मिनल था, पाँच नंबर टर्मिनल हमारा कॉमन टर्मिनल था, इसलिए हमने यहाँ पर पावर सप्लाई डायरेक्ट दे दी है। ठीक है, अब देखिए ये जो हमारा सोलह नंबर टर्मिनल था वो एनसी कॉन्टैक्ट था, तो इसका पावर सप्लाई यहाँ पे आ जाती है और इसके जरिए हमने एक इंडिकेशन लैंप लगा दिया। यहाँ पर हमने ग्रीन इंडिकेशन लैंप लिए हैं एनसी कॉन्टैक्ट में और रेड इंडिकेशन लैंप लिए हमने एनओ कॉन्टैक्ट के साथ में। ठीक है, इस प्रकार से हमने यहाँ पे कनेक्शन कर दी हैं। अब देखिए दोस्तों, हम क्या करते हैं कि इस Timer में 15 सेकंड का टाइम सेट कर देते हैं। दोस्तों यदि आपको Timer में टाइम सेट करना नहीं आता तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके Timer में किस प्रकार से टाइम सेट करते हैं उसको सीख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है, इसको हम प्रेस करते हैं। दोस्तों जैसे ही हम इसको प्रेस करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि टाइमर का काउंटडाउन चालू हो चुका है और ये जो हमारा टाइमर था वो ऑन हो चुका है और हमारा ग्रीन इंडिकेशन लैंप ऑन हो गया। अभी देखिए ये एनसी कॉन्टैक्ट एनसी ही था। कब तक एनसी रहेगा? जब तक ये टाइम कंप्लीट नहीं होता। जैसे ये टाइम कंप्लीट होता है तो क्या होता है, इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो चेंज हो जाती है। यहाँ पे देखिए दोस्तों जो एनओ कॉन्टैक्ट था वो एनसी बन गया है, यानी कि पावर सप्लाई अब इधर आने लगा है। अब हमारा रेड इंडिकेशन लैंप जलने लगा है। इसके पहले हमारा ग्रीन इंडिकेशन लैंप जल रहा था, लेकिन अब रेड इंडिकेशन लैंप जल रहा है। ठीक है, अभी हमने यहाँ पर पुश बटन को प्रेस करके रखे हैं क्योंकि ये जो हमारा टाइमर था इसको हमें पावर सप्लाई पहुँचा के ही रखना है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि जैसे ही इस पुश बटन को रिलीज करते हैं तो हमारा जो टाइमर है वो ऑफ हो जाती है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने Ondelay timer की जगह पे ऑफ डिले टाइमर लगा दिया है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा पुश बटन था उसको प्रेस करते हैं। दोस्तों जैसे ही हम इस पुश बटन को प्रेस करते हैं तो क्या होता है कि जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट था वो चेंज होता है, यानी कि इस टाइमर के कॉइल में पावर सप्लाई आते ही इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो चेंज हो जाता है। ठीक है, अभी आप देख सकते हो कि जो एनओ कॉन्टैक्ट था वो एनसी बन चुका है और जो एनसी कॉन्टैक्ट था उसमें पावर सप्लाई जाना बंद हो गया, यानी कि एनओ बन गया है। ठीक है, यहाँ पर हमारा एनओ कॉन्टैक्ट वाली इंडिकेशन लैंप जल रही है। ठीक है दोस्तों, अभी देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने इस पुश बटन को प्रेस करके रखा है क्योंकि हमें इस टाइमर में पावर सप्लाई पहुंचाना था। दोस्तों जैसे ही इस टाइमर के कॉइल में पावर सप्लाई पहुंचाना बंद करते हैं तो ये जो काउंटडाउन था, यानी कि टाइमर का जो टाइम सेट किया था हमने, उसका काउंटडाउन चालू हो जाती है। ठीक है, यहाँ पर हमने पंद्रह सेकेंड सेट किए थे। जैसे ही ये पंद्रह सेकेंड कंप्लीट होता है तो इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो चेंज हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप देखिए यहाँ पर अभी देखिए दोस्तों जैसे ही पंद्रह सेकंड कंप्लीट हुआ तो इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट था वो चेंज हो गया, एनसी कॉन्टैक्ट एनसी बन गया और एनओ कॉन्टैक्ट एनओ बन गया। ठीक है दोस्तों, यानी कि ये जो हमारा ऑफ डिले टाइमर है, यदि हम इसके कॉइल में पावर सप्लाई देते हैं तो इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो चेंज हो जाता है। अभी देखिए दोस्तों इसका जो टाइमर का काउंटडाउन है वो चालू नहीं हुआ। टाइमर का काउंटडाउन कब चालू होता है? जब हम इस टाइमर के कॉइल में पावर सप्लाई पहुंचाना बंद कर दें। ठीक है, यहाँ पर हमने इस टाइमर के कॉइल में पावर सप्लाई पहुंचाना बंद कर दिया है। अभी देखिए दोस्तों अभी भी इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो चेंज नहीं हुआ, एनओ कॉन्टैक्ट जो एनसी बना था वो एनसी अभी भी है। ठीक है, अभी क्या होता है कि जो टाइमर का टाइम हमने सेट किए थे उतना टाइम कंप्लीट होने के बाद इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो नॉर्मल पोजीशन में आ जाता है, यानी कि एनसी कॉन्टैक्ट एनसी बन जाता है और एनओ कॉन्टैक्ट एनओ ही रहता है। ठीक है, तो दोस्तों यदि मैं आपको Ondelay timer और ऑफ डिले टाइमर को आसान भाषा में समझाऊं तो दोस्तों जो हमारा Ondelay timer होता है वो चालू होने के लिए कुछ समय लेता है। कितना समय लेता है? जितना हम उसमें टाइम को सेट करें। ठीक है, यानी कि वो टाइमर जो चालू होने में समय लेता है वो हमारा Ondelay timer हो गया। ठीक है, और वो Timer जो ऑफ होने में समय ले, यानी कि Timer के कॉइल में पावर सप्लाई पहुंचाना जब हम बंद कर देंगे उसके बाद Timer का काउंटडाउन चालू हो, तब उसको हम ऑफ Delay Timer कहते हैं। यानी कि वो Timer जो बंद होने में समय लेता है उसे हम ऑफ Delay Timer कहते हैं। तो दोस्तों देखिए, हमारा जो Ondelay Timer होता है उसको हम स्टार डेल्टा स्टार्टर के सर्किट में यूज़ करते हैं। दोस्तों ऑफ Delay Timer का प्रयोग हम एलिवेटर का जो डोर होती है उसमें प्रयोग करते हैं, और जो हमारा सीक्वेंस स्टार्टर होते हैं उनमें भी ऑफ Delay Timer का उपयोग करते हैं, और जो सीक्वेंस मोटर स्टार्टर होते हैं उनके सर्किट में भी ऑफ Delay Timer का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, I hope कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि Ondelay Timer क्या होता है और Offdelaytimer क्या होता है और इन दोनों Timer के बीच में क्या डिफरेंस होता है। दोस्तों आपको यदि ये दोनों समझ में आ गया है तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिएगा, और यदि समझ में नहीं आया तब भी कमेंट कर दीजिएगा, जिससे मुझे मालूम चल जाए कि आपको समझ में नहीं आया और मैं आपको और भी अच्छे तरीके से इसको समझा सकूँ। ठीक है दोस्तों।